तुम बिन जीवन सोना लागे, सोना लागे रे। तुम बिन जीवन सोना लागे, सोना लागे रे। जो ना मिल सके याद वो आए, याद वो आए रे। जो ना मिल सके याद वो आए, याद वो आए रे।
अरे साफ मना कर दे, जब सिकंदर वापस आ जाएगा तब करेंगे शादी। अरे वो नवाब साहब शादी करके चलते बनेंगे और हमारी बेटी जो है वो उनकी माँ बाप की आयागिरी करेगी। अरे हम पे भारी नहीं हमारी बेटी, बता रहे हम।
फ़हीम भाई, आपने तो मेरी सोच को अल्फाज दे दिए।
तुम तो दोस्त हो यार।
क्या सिर्फ दोस्त हूँ मैं? लेकिन मैं बहुत आगे निकल चुकी हूँ कुमैल।
दुबई? एक मिनट ताबिर, मैंने कब कहा कि मैं दुबई जा रहा हूँ?
आप दुबई नहीं जा रहे?
आपकी आवाज़ सुने बगैर तो ज़िंदगी सुस्त रफ्तार हो जाती है।
और मुझे भी तुमसे बात किए बिना चैन नहीं आता।
झूठ बोलना तो कोई आपसे सीखे।
ओहो भाई, एक तो जिंदगी में वैसे ही कम मसाइल हैं जो एक तुम भी।
क्या मतलब, मैं तुम्हारी जिंदगी का अजाब हूँ?
फिलहाल तो हाँ, बहुत बड़ा वाला। हाँ, डैड के पास आज कुमैल का इंटरव्यू है यार।
क्या मतलब? रोशाना तुम क्यों करते हो ऐसा? अभी एक अजाब से हमारी जान छूटी थी, तुमने फिर मक्खियों के चत्ते में अपना हाथ डाल दिया है।
ज़ारा परेशान मत हो, तुम्हें नहीं पता मिस ज़ारा, मैं बहुत स्मार्ट और इस बार कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती है। मैंने सब कुछ प्लान किया हुआ है और डैड को भी अच्छे से समझा दिया।
हाँ हाँ बिल्कुल। ऐसा क्यों नहीं करती तुम? कॉल कर लो कुमैल को, पूछो उसका इंटरव्यू कैसा रहा।
तुम ना कभी कभार मुझे मेरी दोस्त नहीं दुश्मन लगती हो। फालतू मशवरे देती हो यार, और मुफ्त की रोटियां तोड़ती रहती हो।
ऐसी कौन सी फालतू बात की मैंने?
फालतू ही की है। अब रुक जाओ एक सेकंड, मुझे डैड को फोन करके पूछने दो, which is very very necessary.
Shahryar?
Ji sir.
Shahryar, फ़र्ज़ करो कि तुम हमारी कंपनी में एम्प्लॉय हो, अच्छी पोस्ट पे हो, और अचानक तुम्हें किसी और फर्म से एक ऐसी ऑफ़र आ जाती है तो फाइनेंशियली हमसे काफ़ी ऊपर हो, तो तुम क्या करोगे? तुम वो ऑफ़र कबूल करोगे या रिजेक्ट करोगे?
सर, तरक्की करने का और आगे बढ़ने का हक सबको है, तो जो बात यह है कि
हाँ, एक्सक्यूज़ मी।
जी बेटा।
हेलो डैड, क्या हाल है? अरे वो मैंने जिस क्लास वालों का आपसे जिक्र किया था ना, उसका इंटरव्यू आपके पास आज।
अच्छा, that's really good. बेटा एक काम करो कि उसका नाम मुझे टेक्स्ट कर दो, मैं खुद उसका इंटरव्यू कर लूँगा।
Dad, he is gold medalist, I have told you, और ये जॉब उसको मिलनी चाहिए।
अच्छा पापा, इंटरव्यू तो ले लेने दो, फिर जॉब उसी को मिल जाएगी।
Dad, he is super talented, आप नहीं जानते, आप उससे मिलेंगे ना तो खुश हो जाएंगे।
बेटा जब मिलेंगे तभी पता चलेगा ना कि वो कितना टैलेंटेड है।
He needs a job and he must be hired.
He will be hired बेटा, don't worry.
Thank you, thank you, thank you dad.
Love you बेटा।
Okay bye. Yes, देखा, कहा था ना परफेक्ट प्लान है।
हाँ हाँ चलो चलो, इसी बात में मुझे आइसक्रीम खिला। शाबाश, कैंटीन चलो चलो।
अच्छा तो शहरियार, आप कह रहे थे कि आप वो ऑफर कबूल कर लेंगे।
गो कि मेरा जवाब मुकम्मल नहीं हुआ है, लेकिन क्या आप अब भी मेरा मुकम्मल जवाब सुनना चाहेंगे?
ऑफ कोर्स, क्यों नहीं, क्योंकि अभी तो इंटरव्यू बाकी है।
लेकिन नौकरी तो आप एक फ़ोन कॉल पर बगैर इंटरव्यू के दे चुके हैं, तो फिर ये नाटक क्यों?
ये किस तरह से बात कर रहे हो तुम?
एक मिनट शहरी, what nonsense. तो तुम्हें लग रहा है हम ये सब नाटक कर रहे हैं?
तो और क्या ये सब? अभी अभी आपने फ़ोन पर किसी को यकीन दहानी कराई है कि जॉब दी जा चुकी है।
क्या बात कर रहे हो तुम? तो तुम्हें लगता है इस एम्पायर में सिर्फ एक वैकेंसी है? So many opportunities in this one roof, तो आपने कैसे एज्यूम कर लिया?
जो भी हो सर, लेकिन एक बात तो तय है कि सिफारिश पर किसी ना किसी की हक तलफी जरूर होगी।
मुझे सवाल दोहराने की आदत नहीं है, अपना जवाब मुकम्मल करो।
सर, जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि हर इंसान को आगे बढ़ने का हक है, तो ज़ाती मफाद में ये अपॉर्चुनिटी मैं अवेल करूँगा।
गोया तुम अपने ज़ाती मफाद को कंपनी के मफाद पर तरजीह दोगे, तो तुम्हारी नज़र में ये फेयर है, वो भी चंद रुपयों की खातिर।
सर, आपके लिए जो चंद रुपए हैं ना, वो न जाने कितनों के लिए मकसद हयात है।
आप शायद जानते नहीं इनको, ये शादी साहब हैं, शुरू से मेरे साथ हैं और इस सफ़र के दौरान जो इनको मैंने पोस्ट ऑफर की, इनको बेतहाशा ऑफर्स हुई, यानी मुख्तलिफ कंपनी से, लेकिन ये अपनी जगह से टस से मस नहीं हुए। जानते हो क्यों? क्योंकि इन्होंने अपने ज़ाती मफादात को कंपनी के मफादात पर हावी नहीं किया, अपनी कंपनी के साथ सिंसियर रहे। आज देख लो मेरे साथ। और सच बात यह है कि मुझे अपनी कंपनी के लिए ऐसे ही ईमानदार लोगों की ज़रूरत है। सो आप जा सकते हैं।
जी सर, ओके सर।
Mister Kumail, you can go.
Thank you.
Welcome sir.
तुम्हारी समझ में बात नहीं आ रही है, तुम जा रहे हो या बुलाऊं गार्ड्स को?
मैंने कहा था ना सर, नाम का टैक्स आने तक इंटरव्यू मौखर कर दे, कम से कम किसी की तजलील तो ना होती।
आइए तशरीफ रखिए।
Thank you sir.
इनका नाम आ...
उसका नाम कुमैल है डैड। सॉरी मैं आपको टेक्स्ट करना भूल गई थी, एक्चुअली मेरा फोन बहुत।
मैंने कहा था ना सर, नाम का टेस्ट आने तक रुक जाए, मगर ये तो खुद ही नाम बताने आ गई।
तुम खुद जा रहे हो या मैं गार्ड्स को बुलाऊं?
मैं खुद जा रहा हूँ, मुझे भी ऐसी कंपनी में नौकरी नहीं करनी जहाँ पर ये सिफारशी भर्ती हो।
कुमैल, कुमैल एक सेकंड एक सेकंड, मेरी बात सुनो।
एक लफ्ज़ और नहीं, एक लफ्ज़ और क़यामत आ जाएगी यहाँ। खुशी मिल गई तुम्हें अपने बाप के ऑफिस में जलील करवा कर मुझे?
नहीं मेरी बात सुनो, मेरा वो।
तुम
ओहो, मुबारक हो भाई आपकी नई नौकरी के लिए।
आपसे किसने कहा कि ये नौकरी मैंने हासिल कर ली?
अरे भाई, मैंने खुद बिग बॉस की बेटी को आपकी पर्ची लगाते देखा है।
आप जानते हैं मैं आपकी बकवास काफ़ी देर से सुन रहा हूँ और मज़ीद सुनने की ख्वाहिश है नहीं मुझे।
अरे ऐसा क्या कह दिया मैंने, जो सच है वही कहा है ना। और आपको तो नौकरी से मतलब होना चाहिए।
भाई साहब, आपको ऐसा क्यों लगता है कि इस पूरी कायनात में सिर्फ आप गैरतमंद हैं और बाकी सब लोग जो फिर रहे हैं वो सब बेगैरत हैं?
अरे आप तो नाराज हो गए, मैंने ऐसा तो कुछ नहीं कहा।
बकवास बंद करो अपनी, समझे? सिर्फ तुम्हारी तंग नजरी की वजह से बता रहा हूं। सिफारिश की नौकरी से अच्छा है कि मैं भूखा मर जाऊं।
मतलब आपने?
ठुकरा दी नौकरी, क्योंकि सिफारिश से बेहतर होती है मौत। एम बी ए हूं, गोल्ड मेडलिस्ट, मेरिट पे नौकरी हासिल करूंगा एक दिन।
मैं माजरत चाहता हूँ, दरअसल।
प्लीज प्लीज, जरूरत नहीं है आपको सफाइयां देने की। बस ये बदगुमानी की जो ऐनक लगा रखी है ना तुमने, ये उतार कर देखो लोग।
बेटा फिलहाल तुम इस बात को यहीं छोड़ दो और बेहतर वक्त का इंतज़ार करो।
सारी गलती मेरी है। जब भी मैं कुमैल के साथ कुछ अच्छा करने लगती हूँ, हमेशा हमेशा कुछ गड़बड़ हो जाती है।
भाई, इतनी भी क्या मजबूरी है अपने आप को थकाने की।
हम्म अच्छा, भाई होते इसीलिए। वैसे भी ये पसीना वसीना, थकन, ये सब मर्द की शान होते हैं। अल्लाह ने मर्द को मजबूत बनाया इसलिए कि वो अपने कुनबे की हिफाजत कर सके।
उसे लगता है मैं उसकी मुफलिसी का तमाशा देखकर खुश हो रही हूँ। उसे लगता है मैं उसकी गुर्बत का मजाक उड़ाती हूँ। What nonsense यार, वो मेरे बारे में ऐसा सोच भी कैसे सकता है?
Jo na mil sakay याद वो आए रे, jo na mil sakay याद वो आए रे।
कुमैल, कुमैल, क्या हुआ? अरे मेरी बात तो सुन। ये बात नहीं है।
अरे बेटा मैंने कहा तो था कि उसका नाम सिर्फ टेक्स्ट कर देना मुझे।
डैड मुझे क्या पता था कि एग्जैक्टली उसी टाइम पे उसी का इंटरव्यू चल रहा होगा।
अरे बेटा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इनको किसी और वैकेंसी के लिए अप्रोच कर लेंगे।
नहीं नहीं शिराजी अंकल, आप नहीं जानते उसे। Completely impossible now. इतनी शदीद किस्म की खुददारी है ना उसमें, वो इस फर्म में कभी काम नहीं करेगा।
ये लड़का शिराजी काफ़ी आगे जाएगा। मैंने आजकल के दौर में इतना खुददार और अना रखने वाला लड़का नहीं देखा।
कैसे जाएगा बाबा? अपनी इस खुददारी की वजह से ये मुआशी तंगी का शिकार हुआ हुआ है, कुछ नहीं कर पा रहा है। आगे का तो पता नहीं, लेकिन पीछे ही जाया जा रहा है।
मगर सर ये ज़माना ऐसा नहीं है, बगैर सिफारिश के तो ये पचास हज़ार रुपये की जॉब भी हासिल नहीं कर सकता।
अब क्या होगा बाबा?
बेटा फिलहाल तुम इस बात को यहीं छोड़ दो और बेहतर वक्त का इंतज़ार करो।
सारी गलती मेरी है। जब भी मैं कुमैल के साथ कुछ अच्छा करने लगती हूँ, हमेशा हमेशा कुछ गड़बड़ हो जाती है। डैड मैं घर जा रही हूँ, प्लीज मॉम से कुछ डिस्कस मत कीजिएगा।
You don't worry बेटा, it's between you and me.
Thank you,
जाओ मेरी जान।
bye Shirazi uncle.
Okay बेटा, अल्लाह हाफिज़।
Next candidate. Okay.
अच्छा भैया, और कौन कौन है यहाँ शिराजी? लिस्ट देखें। नेक्स्ट।
अच्छा बस भी करो ना, जब से आई हो रोई जा रही हो।
कैसे बस कर दूं यार, तुम सोच नहीं सकती उसकी आंखों में कैसे खून भरा था और फिर उसने मुझसे बात की।
हम्म, सोच सकती हूँ। वो बिजली वाला मैटर अभी तक भूली नहीं हूँ मैं।
वो बिजली वाला मैटर इतना बड़ा मैटर नहीं था, तुम्हें नहीं पता यार, ये जॉब कुमैल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी और मैंने सब खराब कर दिया।
रोशाने मेरी बात सुनो, तुमने कोई काम खराब नहीं किए, तुम तो उसकी भलाई करना चाह रही थी ना। अब तुम्हारी की हुई भलाई उसे अपनी गुर्बत की तौहीन लगती है तो इसमें तुम्हारा क्या कसूर?
उसे लगता है मैं उसकी मुफलिसी का तमाशा देखकर खुश हो रही हूँ। उसे लगता है मैं उसकी गुर्बत का मजाक उड़ाती हूँ। What nonsense यार, वो मेरे बारे में ऐसा सोच भी कैसे सकता है?
मेरी तो ये समझ में नहीं आता कि हम काम अच्छा करने जाते हैं, ये बिगड़ कैसे जाता है।
हाँ, ये बात तो मुझे भी समझ नहीं आती, हमसे कहाँ और कब भूल हो जाती है।
मुझे तो ना इसमें भी अल्लाह की कोई मसलहत ही दिखाई देती है।
एक्सक्यूज मी, मैं उससे सच्ची मोहब्बत करती हूँ, सौ फीसद सच्ची, और हमेशा उसकी भलाई चाहती हूँ। उसमें मसलियत कहाँ से आ गई बीच में?
और अगर तुम्हें तुम्हारी मोहब्बत ना मिली तो?
चुप पागल, कितनी बार मना किया तुम्हें कि फालतू बकवास मुझसे नहीं किया करो। वो भी मुझसे मोहब्बत करता है।
रोशाने मेरी तो दुआ है तुम हमेशा खुश रहो। अच्छा अब ये रोना धोना तो बंद करो ना, कयामत तुम्हारा दो दफा पूछ चुकी है।
क्या यार, मैं गुस्से में और तुम्हें मजाक सूझ रहा है।
चलो तुम हंसी तो, चलो जाओ अब मुझे कुछ अच्छा सा खिलाओ।
हम्म, ये ऑफर सिर्फ कुमैल को जॉब मिलने तक महदूद थी, अब तुम हवा खाओ।
अच्छा भाई अब तो ऐसा होगा, या अल्लाह तू देख रहा है ना, ऐसे जालिम दोस्त हो ना तो इससे अच्छा इंसान बंदर ही रख ले।
लेकिन तुम्हें बंदर पालने की क्या जरूरत है, सालिक है ना। बदतमीज। <laughs> अच्छा यहीं बैठो, तुम्हारे लिए कुछ पीने के लिए लेके आती हूँ।
मैं खुद जा रहा हूँ, मुझे भी ऐसी कंपनी में नौकरी नहीं करनी जहां पर ये सिफारिशी भर्ती हो।
भाई, इतनी भी क्या मजबूरी है अपने आप को थकाने की।
हम्म मेरा बच्चा भाई होते इसीलिए। वैसे भी ये पसीना वसीना, थकन, ये सब मर्द की शान होते हैं। अल्लाह ने मर्द को मजबूत बनाया इसलिए कि वो अपने कुनबे की हिफाजत कर सके।
भाई होने को सज़ा मत बनाइए। आजकल का वो ज़माना है, लड़कियां अपने भाइयों और घर के मर्दों के साथ मिल के जिम्मेदारी बटा लेती हैं। आप फ्रेश हो जाए, मैं आपके लिए खाना लाती हूँ।
रिश्ते सब अनजान हुए हैं, चेहरे फिर भी याद हैं मुझको, यादों में आबाद है अब तक, कैसे भूलेंगे हम तुझको। जो ना मिल सके याद वो आए, याद वो आए रे।
उसकी दो बहनें जिनकी शादी उससे करनी है, और फिर वो आ, अपने बारे में सोचे।
ये तो अच्छी बात है कि बहनों की शादी के बारे में सोचता है और अच्छा सोचता है, बट my concern is यहाँ क्या सोचता है।
मैं आपका हाथ बटाना चाहती हूँ,
ये कैसी बातें कर रही हो? तुम जानती हो ये मुमकिन नहीं है।
मगर क्यों मुमकिन नहीं है? मैं कोई पहली लड़की तो हूँ नहीं जो नौकरी करूँगी।
Jo na mil sakay याद वो आए रे, जो ना मिल सके याद वो आए रे।
आ जाएं।
मैं कम इन बेटा।
डैड आइए ना प्लीज, बैठे।
तुम भी बैठो। दरअसल मैं सुबह वाले मामले पे तुमसे बात करने आया हूँ। आ जाओ, आ जाओ।
और कॉफी?
बेटा अभी तो खाना भी नहीं खाया, बाद में पीऊँगा। पसंद करती हो उसे तुम?
हम्म,
और वो?
वो भी करता है, लेकिन
लेकिन क्या?
एक तो वो मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन इसका मुझे रत्ती बराबर फ़र्क नहीं पड़ता, और उसकी कुछ फैमिली कमिटमेंट्स भी हैं।
मसलन?
उसकी दो बहनें जिनकी शादी उसे करनी है, और फिर वो आ, अपने बारे में सोचे।
ये तो अच्छी बात है कि बहनों की शादी के बारे में सोचता है और अच्छा सोचता है, बट my concern is यहाँ क्या सोचता है?
डैड वो मेरे अलावा सिर्फ अपनी अम्मी और बहनों से ही मोहब्बत करता है।
बेटा ठीक है, लेकिन जिस तरह तुम कह रही हो, तुम you not sure, bit confuse. असल बात क्या है वो बताओ।
Okay, I am confused but little bit. हाँ,
ओके।
इसका ये मतलब नहीं है कि मुझे कोमैल पे कोई बेएतबारी है। It's just like हमें वक्त का अंदाज़ा नहीं है, उसे भी नहीं है और मुझे भी।
और एक चीज़ का तुम्हें और अंदाज़ा नहीं है कि तुम्हारी माँ का बस चले तो वो कल ही तुम्हारी शादी कर दे।
डैड,
Now what?
मेरे फेस को देख के मेरी फीलिंग समझ जाने वाले और मुझ पर अपनी जान निछावर करने वाले मेरे प्यारे डैड, आपको अभी भी नहीं पता कि मुझे क्या चाहिए।
खबरदार, सोचना भी मत। तुम दुनिया का कोई भी काम करोगी ना या कहोगी तो मैं तुम्हारा मान लूंगा, साथ खड़ा हो जाऊंगा, लेकिन तुम्हारी मां से बात करना इम्पॉसिबल। सोचना, खबरदार भाई नहीं।
<laughs> डैड, आप ट्राई तो कर सकते हैं ना। मॉम इतनी भी खतरनाक नहीं जितना आप उन्हें समझते हैं।
अच्छा सुनो, उठो, मेरे साथ खाना खाओ and relax. I'll handle this. Don't worry. Promise.
Promise? Thank you. Thank you, thank you.
चलो आ जाओ, जल्दी आ जाओ फ्रेश होके, चलो जल्दी।
Be sure to take into account.
भाई, आपकी छेड़।
Hmm. No, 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 please नहीं, प्लीज तुम पी लो ना, प्लीज। अम्मी को बोला मैंने पिया।
भाई आप मुझे झूठ बोलने की तलकीन कर रहे हैं? ना बाबा ना।
अरे कोई नुकसान नहीं होगा यार इस झूठ से, प्लीज समझा करो ना, प्लीज।
क्यों नहीं हो रहा नुकसान? मुझे झूठ बोलने की आदत पड़ जाएगी।
अरे प्लीज समझो ना यार मेरी मजबूरी में नहीं पिया जाएगा ये हल्दी मिला पीला दूध मुझसे। दुनिया का कोई भी काम करवा लो मुझसे, इसके अलावा कुछ भी कुछ भी कर लूंगा।
कुछ भी?
हाँ हाँ कुछ भी कुछ भी, प्लीज नो।
फिर सोच लें।
सोच लिया, बिल्कुल सोच लिया।
तो भाई मुझे जॉब करने की इजाजत दे दें, मैं आपका हाथ बटाना चाहती हूँ।
ये कैसी बातें कर रही हो तुम? जानती हो ये मुमकिन नहीं है।
मगर क्यों मुमकिन नहीं है? मैं कोई पहली लड़की तो हूँ नहीं जो नौकरी करूँगी। आप दिन भर कितने इंटरव्यू देते हैं, वहाँ फीमेल स्टाफ नहीं होता क्या?
बिल्कुल होती हैं, पर तुम्हें क्या जरूरत है इतना मारा मारा फिरने की? तुम्हारे सर पे सलामत हूं यार, मैं संभाल लूंगा सब कुछ।
तो भाई मैं कोई मारी मारी तो नहीं फिर रही, मैं तो घर में ट्यूशन्स पढ़ाने की बात कर रही हूँ, और शफक वो भी तो है।
घर में ट्यूशन, कमाल, घर कौन संभालेगा? और फिर अम्मी की तबीयत
तो भाई मैं सब संभाल लूंगी, आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। प्लीज़ मुझ पे भरोसा करें।
देख लो, घर में रहकर काम करने में और घर से बाहर जाकर काम करने में कुछ खास फर्क होता नहीं। हाँ, घर में सिर्फ एक हिफाजत का इजाफी अंसर होता है, that's it. बाकी मुश्किलात का सामना तो करना पड़ेगा तुम्हें।
बस आप मुझे बाकायदा इजाज़त दे दें, फिर मैं आप ही के मशवरों से काम करूँगी।
कर लो ये शौक पूरा अपना, तुम मेरी तरफ से इजाजत है। Okay,
Thank you so much भाई। मैं ये बात शफक को भी बता दूं, वैसे उसने कान लगा के सुन तो लिया होगा, लेकिन फिर भी।
क्या? ओ हेलो, तुमने प्रॉमिस किया था ये पीने का?
अम्मी ने कहा था आप जरूर पिएंगे, ये आपको पीना पड़ेगा।
इसे कैसे? मैं परमिशन वापस ले रहा हूं। नो, तुम काम नहीं कर सकती।
जी नहीं, एक दफा इजाजत मिल गई, अब कैंसिल नहीं हो सकती।
तो देखो ये बेईमानी है, नाइंसाफी है, धोखा है यार ये। मैं आवाज उठाऊंगा इसके खिलाफ। अपने भाई के साथ ऐसे कौन करता है यार?
भाई आप पी सकते हैं, आंखें बंद करें, नाक पे उंगली रखें, बिस्मिल्लाह पढ़ के पी लें।
मैं अम्मी से शिकायत करूंगा तुम्हारी, बता रहा हूं मैं।
क्या शिकायत लगाएंगे कि उनका भेजा हुआ दूध आप नहीं पी रहे?
मैं बता रहा हूं, इस वादा खिलाफी पे मैं तुम्हें जिंदगी भर माफ नहीं करूंगा, आग कर दूंगा तुम्हें।
आप ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते, पीना तो पड़ेगा। Good night.
क्या ऐसा कुछ नहीं हो रहा हमारे बीच, समझा? शफक के साथ रह रह के चालाक हो गई है ये भी।
क्या होगा इस मुआशरे का? पर्ची के बगैर यहाँ नौकरी हासिल करना नामुमकिन होता जा रहा है और खुशामदी सिफारशी टोले की वजह से हम जैसे खुददार काबिल लोगों को बेरोजगारी का अज़ाब झेलना पड़ता है। कल वो लड़का मेरी वजह से नौकरी हासिल नहीं कर सका। रोशानी भी कभी कभी हद से गुजर जाती है। कैसे सही होगा ये सब? रहम फरमा मौला।
लेकिन आज तक उसे समझ नहीं सकता। तुम्हें परेशान देखकर वो और भी परेशान हो जाती। असल लड़की है ना, उससे मर्दाना हौसले की तवक्को करना आपसे है। तुम समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ?
सर मगर मैं ये भी तो बर्दाश्त नहीं कर सकता ना कि कोई मेरी सिफारिश करे और सारी ज़िंदगी के लिए मुझे पछतावे में झोंक दे।
Jo na mil sakay याद वो आए रे, jo na mil sakay याद वो आए रे।
मेरे सालिक और ज़ारा तो इतनी जल्दी नहीं उठते। ये कौन है? हेलो।
हाँ यंग मैन, क्या हाल है?
बिल्कुल ठीक
मैं रोशाने का फादर बात कर रहा हूँ।
सर।
कल जो कुछ भी हुआ उसी सिलसिले में बात करना चाह रहा हूँ तुमसे, अगर तुम मुनासिब समझो तो।
श्योर सर, मैं बिल्कुल आ जाऊंगा अभी, लेकिन एक इंटरव्यू के लिए जा रहा हूँ सर, तो मैं फ्री होते ही आपको कॉल करूंगा। अगर आप फारिग हुए तो मैं हाजिर हो जाऊंगा।
ज़िद्दी हो?
नहीं।
खुददार हूँ। दोनों में काफी फर्क होता है सर।
यकीनन। अच्छा, जब तुम्हारा इंटरव्यू हो जाए तो प्लीज़ मेरे ऑफिस आ जाओ, मैं नीचे रिसेप्शन पे तुम्हारा नाम लिखवा रहा हूँ। ओके?
Right sir. Sir एक बात पूछूं, अगर आप बुरा ना मनाए तो?
हाँ हाँ पूछो।
ये कोई भी आकर आपसे ऐसे मिल सकता है? I mean किसी भी लड़के ने बहुत अच्छे नंबर्स लिए हों और वो you know बहुत टैलेंटेड हो, तो क्या आप उसकी दस्तरस में हैं जैसे ये शर्फ मुझे हासिल हो रहा है?
सच पूछो तो नहीं, पर ऐसा भी नहीं है कि कोई मुझसे ना मिल सके। इसका भरपूर और मुनज़्ज़म सेटअप है मेरा ऑफिस में। अच्छा तुम आओ ना, फिर तफसील से बात करते हैं।
राइट सर, मैं हाजिर होता हूँ।
ओके, मैं वेट करूँगा तुम्हारा। अल्लाह हाफिज़।
खुदा हाफ़िज़।
क्या होगा इस मुआशरे का? पर्ची के बगैर यहाँ नौकरी हासिल करना नामुमकिन होता जा रहा है और खुशामदी सिफारशी टोले की वजह से हम जैसे खुददार काबिल लोगों को बेरोजगारी का अज़ाब झेलना पड़ता है। कल वो लड़का मेरी वजह से नौकरी हासिल नहीं कर सका। रोशानी भी कभी कभी हद से गुजर जाती है। कैसे सही होगा ये सब? रहम फरमा मौला।
फीकी चाय शफक उठा लो यार। कोई भी आकर आपसे ऐसे मिल सकता है? I mean किसी भी लड़के ने बहुत अच्छे नंबर्स लिए हों और वो you know बहुत टैलेंटेड हो, तो क्या आप उसकी दस्तरस में हैं जैसे ये शर्फ मुझे हासिल हो रहा है?
ऐसे नौजवान कहाँ हैं आज के मादा परस्त दौर में? सहल पसंद और काहिल लोगों के बीच में ये तो बिल्कुल ही अलग ख्यालात का मालिक लड़का है। मुझे कोशिश करके इसको मनाना होगा और इसकी काबिलियत को अपनी कंपनी के लिए इस्तेमाल करना होगा। चाय पियोगे?
नहीं सर, thank you.
Sir मैं अपने कल के रवैये पर बहुत शर्मिंदा हूँ। दरअसल मुझे खुद भी रोशाने से ऐसी तवक्को नहीं थी सर।
कब से जानते हो रोशाने को?
करीब चार साल से
हम लोग साथ ही पढ़ते हैं सर, लेकिन कभी।
लेकिन आज तक उसे समझ नहीं सके।
तुम्हें परेशान देखकर वो और भी परेशान हो जाती है। असल लड़की है ना, उससे मर्दाना हौसले की तवक्को करना आपसे है। तुम समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ?
सर मगर मैं ये भी तो बर्दाश्त नहीं कर सकता ना कि कोई मेरी सिफारिश करे और सारी ज़िंदगी के लिए मुझे पछतावे में झोंक दे। आप जानते हैं कि अगर कल रुशाने ने मेरी सिफारिश नहीं की होती तो उस कैंडिडेट को जॉब मिलती जो मुझसे पहले इंटरव्यू दे रहा था। उसकी आंखों में कितनी हकारत थी मेरे लिए, उसके लहजे में कितनी नफरत थी। मुझे अपना अक्स दिखाई दे रहा था सर उसमें।
हाँ बेटा, कुछ बातें थी जो मुझे उससे करनी थी, क्योंकि मुझे तुम्हारी पोजीशन को भी क्लियर करना था।
Thank you dad, लेकिन मैं जानती हूँ जो मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो गई है वो इतनी आसानी से क्लियर नहीं होगी।
तुम सही कह रही हो बेटा, लेकिन मेरे मेरे समझाने के बावजूद मुझे नहीं लगता वो इस गिल्ट से बाहर निकल पाएगा कि ये नौकरी उसे रुशाने के कहने पर मिल रही है।
कि मैं पागल खाने दाखिल हो रहा हूँ, है ना?
हाँ, मगर तुमसे शादी करने के बाद।
क्या शादी मुझसे?
Wow, that's surprising. Congratulations.
Sorry जनाब, ये जॉब एक रिकमेंडेशन पे है।
ऑफ कोर्स, मैंने सुना सर। I guess आपकी वो सेक्रेटरी भी रिकमेंडेड हैं, इसीलिए उनका ये हाल है।
रिश्ते सब अनजान हुए हैं, चेहरे फिर भी याद हैं मुझको, यादों में आबाद है अब तक, कैसे भूलेंगे हम तुझको, jo na mil sakay याद वो आए, याद वो आए रे, जो ना मिल सके याद।